अर्याना प्रदेश नंबरदार एस्यूसेशन ने ग्यापन दिया जिसमें उनकी काफी मांगे हैं गटबंदन सरकार ने पूरी करनी चाहिए मेरा कहना ये कि नंबरदार एक बड़ा समानित एव जुम्यदारी का पद है नमबरदार सरकार वैट जन्ता के बीच की बड़ी ऐमकड़ी हैं नमबरदार की सनाकत से बड़े-बड़े काम होते हैं भाजपावा जजपा गटबंदन की सरकार नमबरदार के पद को दीरे-दीरे खतम कर रही है जो बिलकुल गलत है एक ग्यापन अर्याना गरामिन चोकिदार सब आने भी दिया है चोधरी भुपेंदर सिंग उड़ा जी जब अर्याना के मुख्य मंतरी थे गरामिन चोकिदारों का वेतन लागू किया था और उनके मान सम्मान में और भी कहीं सकी में लागू करने का काम किया था वर्तमान सरकार गरामनी चोकिदारों के लिखी हुई मांगों का मानने का काम करे क्योंकि सरकार किसी के भी पास आदी रात को भी कोई सूचना देना चाहती है तो गरामनी चोकिदारों के मैदम से देती है जब गाओं पर कोई संकट की गड़ी होता कर रात को पैरा देता है अर्याना गराम सपाई करमचारी सबाने भी एग्यापन दिया चोदरी भुपेंदर सिंग उड़ा जी ने मुख्य मंत्रे उत्य गाओं की सपाई के लिए एक कलम से ग्यारा जार सपाई करमचारी लगाने का काम किया जिनको लगे 14-15 वरस होगे उन गरीब आत्मियों को पका करने का काम सरकार करे गाओं में सरपच जो बढ़े हैं उन पर इट्रेंडिंग सकीम जो आपने लागू की है इससे समस्त अर्याने के गाओं का विकास रुका हुआ है मैं खुद सरपच रहा हूँ यह सकीम गाओं के विकास कारियों में बड़ी बादा है सपिकर साब मेरी आपके मैदम से गटवंदन की सरकार से विंती हैं इस सकीम को खतम कर दे सरकारी कर्मचारी जो OPS की मांग कर रहे हैं बादवाद जस्बा-घटवंदन की सरकार ने चुनाओ के समय रेलियों में OPS लागू करने की गोशना की थी अब हैं आप इसे लागू क्यों निकरते मैं मांग करता हूँ कि सरकार इसे लागू करने का काम करे एक मैं आपके मैदम से सपीकर साथ सकार से कहना अचाता हूँ कि मेरे अलका नोड़ता में अंडर पास के लिए एक अस्टीमेट बनकर आया हुआ है जो मुख्यमंतरी जी ने विश्वास दिला आता कि उसके पैसे हम जमा कराएंगे उसे बनाने का काम भी पैसे जमा कराने का कई बार हमारी और कहते हैं कि ये आप भी कहते हो सपीकर साथ कि ये सब कुछ आपके समय में हो था कई भात वतले हैं जो आपके समय में हो ता मैं एक बात ये आपके मेदम से कहना जाता ताơं सरकार से कि अर्यारे में जो 10 साल से गरीब तब के लोग चैँ सकूलों में थे चैङ हुस्पिटलों में थे चैजिक कहीं भी लगे हुए थे जो 2000 पेमें नोकरी कले थे तो हमारे समय में चोधरी भुपेंदर सिंग उड़ा जी ने उन लगे हुए दस साल के करमचारियों को पका करने का काम किया था आप में भी समय है तो आप भी करके दखाओ उमारी रिसकर से दोकरों चोधरी भुपेंदर सिंग उड़ा ने किया था आप ये वरतमान सरकार उन से सब सारे करम सारे को पका करेंगा काम करें सबीकर मौद आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपने समय दिया और मुझे उमीद मुझे तो को नोकरी मिली और इलीगल कलोनिया कादू कानून बनाया बड़ा इतिहासी कानून इससे पहले कभी नहीं बने आरियाना मैं रेगलर किया मुझे उमीद है पाकी कलोन नी भी सारी रेगलर करेगी सरकार साहे थे उनकी सेलरी कम से कम 25,000 करो और पेंशन एक अजार सरपंच की हैं कि कम से कम 5,000 करो कई कई गाओं के रेप्रेजन्टेटिव हैं और सरपंच की पेंशन भी बढ़ाओ वीबा कौशी के घर चिला गया है एक बार में 15 साल के पी एच डी की हुई लड़की नोकरी करिये डियन कोलेज में सिर्फ सोड़ाजार सेलरी मिल रही है पिसे ज्यान करो उसको सेलरी इनकोस्ट आपको पूरी मिली चाहिए डिमान पूरी करो और गगर लेंड का कमपनसेशन जो था जो मैं सदम के मादम से सरकार को बताना चाहता हूँ कि आज परदेश का युवा कितना बदहाल और बेहाल हो गया है कहीं CET के नाम पर उनके साथ खिलवाड हो रहा है ये क्या हो रहा है मैं सरकार से कहना चाहता हूँ कि हर युवा को CET में बैठने का मोका मिलना चाहिए एक्जाम में आज वो बहुत ही बुरी आलत में है दूसरा में सरकार कहती है कि बेरोजगारी घटी है मैंने सरकार से किस्टन लगाया था माननी उपादेक्स मोदे इन्होंने उसमें ब्योरा दिया है 2015 से लेकर 2023 तक लगए 14 लाक रिजिस्टर्ड हुए हैं रोजगार कारियले के अंदर पंजी कर्द हुआ है और पिछे देते दो दो आकड़े जेरे के एक तरफ देते पंच लाक तो बेरोजगारी जो नोकरी दी है 2015 से और अब तक वो 97,000 जो एचसी के थूँ दी है तो ये बाकी है कहा है 13 लाक तो इनके डेटर के इसाब थे इन्होंने जो रिकोर्ड दिया उसके हिसाब से तो यूआओं की तरफ जहांदे आज यूआ नसे में बधाल है उसका बुरा हाल है इसकी तरफ सरकार को कहना थे खाली बाते कहने से कि हमने बेरोजगारी कम की है ये उनका दिया हुआ हुआ है जिसमें ये साप साबीट होता है कि आज बेरोज़गारी चरम सीमा पे पहुंच गी है उसके अलावा में उपादेक्ज मोदे सरकार से बताना चाहता हूँ आज सरकार का हर कारिय इंप्लिमेंट करने में लिपिक वरक का सबसे बड़ा योगदान होता है आज वो किस प्रकार से अतास और निराथ बेटा है सब उसकी बज़े उसको उसका हक देने का काम करें और जो आउट सोर्सिज के और एक केरान में जो आपने सरकार ने लगा रखे हैं उनको एक एक साल से वेतन नहीं मिल रहा हूँ उनके उपर भी दया करें उनको वेतन देने का काम करें आज सावरकर आज पूरे परदर्शन कर रही हैं पूरे परदेश के अंदर बैटी हूँ हैं उनको उनका हथ देने का काम करें पिछले दस से पंदरा साल के कच्चे करमचारी जो लगे वे हैं उनको किसी की ने सुद्बूद ने ले री उनके लिए विचार करे सरकार को एक पॉल्सी बनाने का काम करे और मैं आपको बताना चाहता हूँ आई आई टी जो आई टी आई के अंदर इस्ट्रेक्टर लगे वे थे पिले 10 साल से उनको तो अटाने का नोटिश दे दिया जो 10 से 15 सा उनके बिचार और ओवर हो चुके रोज एक जा चुके खाँ जाएंगे और नए जो परती 2019 से पेंड लिए चाहता है उनको आगे आप लगानी रहे उनके उपर आप विचार करें ये मेरी सरकार से निवेदन है और ग्राउnd मैं जो सरकार ने प्लेगराउंड गाउंँ में स्टेडियो करना चाहता हूँ बीमा कंपनियों की लूट, जो आपक्रदेश में, किसान के साथ इतनी बड़ी जाती हो रही है, बीमा कंपनियों ने उनका प्रीमियम काट लिया, और उनको एधल काक्त ल gefी नह लीन से कोई मौवज़ा काम नई, सरकार किसान इसार में, जीन्द में, सर्षा में, रोतक में, सड़कों बेठा हुआ है, ऐसे ऐसे हाल है, जो प्रीमियम बढ़ता था 22,000, 24,000 रुपे उलिए खाते बढ़ी, जो भीमा कंपनियों की मनमानी है, उसमें सरकार सक्ट एक्षन लेकर कारवाई करने का काम करें, श्री विसंलाल सेंड जी, क किसी की कमर, इंपलाई आता है, ओपिएस के लिए उस पहला ठीचार, तो जिस तरह से बहुत करमचारी और वेपारी मायूस है, करमचारी सड़कों पर है, करमचारी आसावर कर देखो जी आप, कितने लोग हमारे डेपूटेशन हमारे से मिलते हैं जी, मैं आपको करूँ कि सरपंच एसोशियेशन मिली, नंबरदार मिले, चोकीदार मिले, और जी, जमादारां की एसोशियेशन मिले, आंगणवारी एसोशियेशन मिले, और ये आसावर कर देखो जी, ये साथ आप जो मिमोरेंडम आये हैं हमारे पास, सरव करमचारी संक आया जी, सरव करमचारी सं का कोई मतलब हमें उनके जो उनको प्रमाननि寂 किया जाए और उनको ओपेस दीजर इस तबरके हैं फिर डिप्लोमा इंजिनि रेस़ोशियेशन का है ठीज पेस्ट्रोक्शर और प्रमोसिंट की इनकी मांग है फिर इसके बाद क्लैरिकल का दिया जी क्लैरिकल की मांग जो है जी पुरानी है या के इनको 35,400 का ग्रेट दिया जाए 42 जना अर्ताल पर है और इनको दोखा मिला जी और इसके बाद जी आउट सोर्स पार्ट टू इंप्लाइज सोसाइटी ने भी दिया है इसके भी करमचारियों को जो है न जी जी वो मिनिमू वेजिज दिया जाए मिनिमू वेजिज नी मिल रहा है इसके साथ साथ आप देखो जी वी तिये शंसा ठेका करमतारी संगरियाना इन्होंने भी दिया है जी इनको साथा जारा देखो जाए मिनिमूम वेजिज दिया जाए जी ये में कर दू टेबल साथ लाए जी वेजिज बेजली करमचारी हैं जो क्लियरिकल असोस्येशन की मांग है कि बेसिक आए के अंदर वृद्धी की जो मांग है इसको मैं मानता हूं तर्क संगत तरीके से उनको नियाए देनी के आवशकता है जो बिजली विबाग के कच्छे करमचारी है उसका जो सही माइने में उसमें ऐसे 15,000 करमचारी है जिनकी आए 21,000 से जादा उन्हें एसाइ का लाब नहीं मिलता उनको मेडिकल बेनिफेट से जोड़ने के जुरूरत है और जो वाटर वर्स के प सरकार ने दिया इस नारे को तो आप बंधी कर दे क्'te me कर दे क्यां कि जो हमारी तो फ्रोपर उनकी पर अपनी उनकी जो वba कर चानला है उनको पॉस्ति निक की आता कोई चीज़ निक कर देले जाएson सब्सक्रों एक बड़े ही जिटरी सफीकर सार बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा हैं कि 200, socio में मेंबर बोल रहे हैं मेंबर बोल रहे हैं अपका टाइम चल रहा है उनकी बात को रिकॉर्ड में निजारी डिफ्टी स्पीकर साथ में बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ग्रामीन सफाई करमचारी हमारी सरकार में भरती हुए थे और आज उनकी आलात ऐसी है ना तो समय पे उनकी तंखा मिलती है किश्ची सो रुपीय दिये जाया करते है आज उसका भी कोई ठिकाना नहीं और ना ही उनके पास कोई साथन है अगर कोई सपाई करमचारी मर भी जाता है सरकार की तरफ से कोई उसको रात नहीं बिलती है ऐसे बलके 17 साल होगे रेगुलर करने की बात करनी चाहिए सरकार ने और सफाई करमचारी को बढ़ाने की बात करनी चाहिए लेकिन उनकी तरफ सरकार का कोई द्यान नहीं दूसरा है हर्याना पार्ट टाइम स्विपर यूनियन यह भी 15-16 साल से हैं और इनको बिचारों को 6000 भी तं से कम बर्ती तो नहीं कर रहे हैं कम से कम इन को ही रेगुलर करते ताकि उनके परिवारों का गुजारा उसके और इसके साथ ही मैं कहना चाहूंगा मेरे खरकोदे अलके में एक सड़क है सोही पत्तोर पे धन्यवाद करना चाहूंगा कि इतिहासिक काम करके हर्याना की लाको करमचार और धिकारियों को नया देने का काम किया है मानस भी करम होते हैं मैं आपके माध्यम से अरोद करना चाहूंगा कि पतोदी के दो तीन ऐसी सड़क है जो बहुत जादा ऐसे में अनुसिजित जाते के परिवारों को बेटियों की शादी के लिए 51,000 रुपे की जो रा करन योजना है उसके अंदकर्ट आने वाली 80,000 रुपे की राशी जो है उसको कम से कम बढ़ा कर सवा लाक रुपिया किया जाना चाहिए अदेक्स मौदे हरियाना एडवोकेट विशेशकर जो हमारे नए वकील आते हैं उनके इंटरस्ट प्रोटेक्ट होने चाहिए आज क समय में इसान बैठे हैं वो पिछले दो महिने से एक मांग कर रहे हैं कि जो ये शतिपूर्टी पोटल अनेकों विदाइकों ने इस बात को उठाया है मैं भी आपके मादम से कहती हूं कि तीन दीन के लिए बहतर गंडे के लिए शतिपूर्टी पोटल खुला है गाओं के लोग इस शतिपूर्टी पोटल के बिलकुल अन्जान है तो सरकार ने एस्टियम के द्वारा जो भी गिरदावरी रिपोर्ट सरकार को बेजी है उनको सर्सों की फसल का मुआफ़जा मिलना जी है मैं एक मां मोरख हूंगी